नमस्कार छात्रों, आज हम Sanskrit Taluka के बारे में बात करेंगे। Sanskrit Taluka संस्कृत का एक बहुत मुख्य भाग है। इसके अंतर्गत तीन भाग होते हैं, पुरुष, वचन और लिंग। पुरुष, वचन और लिंग के बारे में हम अब बात करेंगे। संस्कृत के अंतर्गत, तालिका के अंतर्गत आने वाले पुरुष तीन पुरुष होते हैं। प्रथम पुरुष जिसमें हम दूर के व्यक्ति के बारे में बात करते हैं, वह या यह शब्दों का प्रयोग करते हैं, वह प्रथम पुरुष के अंतर्गत आते हैं। मध्यम पुरुष में हम तुम, तुम दो, तुम सब के बारे में बात करते हैं और उत्तम पुरुष में हम मैं, हम दो, हम सब के बारे में बात करते हैं। ऐसे ही तीन वचन होते हैं। एक वचन जिसमें हम एक की बात करते हैं, द्विवचन जिसमें हम दो पुरुष, दो स्त्री, दो नपुंसक लिंग की बात करते हैं, बहुवचन जिसमें हम दो से ज़्यादा संख्या के पुरुष, स्त्री या वचन की बात करते हैं। उसके बाद तीन लिंग, हमारे तीन ही लिंग हम जो है संस्कृत भाषा में प्रयोग करते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग। पुल्लिंग जो पुरुष जाति का बोध कराएं, स्त्रीलिंग जो स्त्री, स्त्री जाति का बोध कराएं और नपुंसक लिंग में वो आते हैं जो गतिमान नहीं होते हैं। अगर हम पुरुष की बात करें तो स पठति मतलब वह पढ़ता है, तौ पठतः वे दो पढ़ते हैं, ते पठंती वे सभी पढ़ते हैं। उसके बाद अगर हम स्त्रीलिंग की बात करते हैं तो स्त्रीलिंग में सा पठती वह पढ़ती है, ते पठतः वे दो पढ़ती हैं, तः पठंती वे सभी पढ़ती हैं। क्रिया हम चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, इसको जो है हम परिवर्तित कर सकते हैं क्रिया को, लेकिन हमारे जो हैं स तौ ते और सा ते ता हमारे एक जैसे ही रहते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं नपुंसक लिंग की, क्योंकि नपुंसक लिंग चीज़ें क्रियाएं नहीं कर सकती हैं, इसलिए हम वहाँ अस धातु का प्रयोग करते हैं। तत्फलम अस्ति वह फल है, ते फले स्तः वे दो फल हैं, तानी फलानी संति वे सभी फल हैं। उसके बाद अगर हम, हम बात करें मध्यम पुरुष की, त्वम पठसी तुम पढ़ते हो, युवाम पठत तुम दो पढ़ते हो, यूयम पठत तुम सब पढ़ते हो। इसके बाद अगर हम बात करें उत्तम पुरुष की, जहाँ पे मैं वाले शब्द आते हैं, मैं पढ़ता हूँ, अहम पठामी हम दो पढ़ते हैं, आवाम पठावह हम सभी पढ़ते हैं, वयम पठामः।